अगर आपके karelay कड़वे बनते हैं और कड़वे karelay बनने की वजह से घर वाले karelay शौक से नहीं खाते तो यकीन जानिए अगर आप मेरे तमाम स्टेप्स को फॉलो करते हुए qeema bharay karelay बनाते हैं तो karelay बहुत मज़ेदार तो बनकर तैयार होंगे ही और दूसरा बिल्कुल करवाहट से पाक बनेंगे। और यकीन जानिए जो karelay नहीं खाते वो आपसे फरमाइश पर बार बार बनवाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ये मैंने हाफ के जी यानी कि आधा किलो karelay लिए हैं। qeema bharay karelay बना रहे हैं, इसलिए कोशिश कीजिएगा या तो छोटे साइज़ के karelay इस्तेमाल करें या फिर दरमियाने साइज़ के, यानी कि karelay ज़्यादा बड़े नहीं होने चाहिए। qeema bharay karelay बनाने के लिए karelay के सिरों को बहुत ज़्यादा कट नहीं करेंगे। अगर सिरों को ज़्यादा कट कर लिया तो धागे की मदद से करेलों को बाइंड करना मुश्किल हो जाएगा। आप देख सकते हैं सिर्फ मैंने करेलों की डंडी हटाई है और मैंने तमाम करेलों पर से बारीक बारीक छिलके उतार लिए हैं। मैं इन छिलकों का भी इस्तेमाल करूंगी, अगर आप चाहें तो छिलके फेंक भी सकते हैं। और karelay के दरमियान में एक सिरे से दूसरे सिरे तक कट लगाया है और तमाम बीज निकाल लिए हैं। अब हमने क्या करना है, karelay और छिलकों को नमक से कोट करना है। तो ये मैंने तकरीबन एक टेबल स्पून नमक छिलकों में शामिल किया है और तकरीबन डेढ़ से दो टेबल स्पून नमक करेलों में शामिल करके अच्छे तरीके से कोट कर दिया है। अब कम अज़ कम आधा घंटा इन्हें ऐसे ही रहने देंगे ताकि karelay और karelay के छिलके अपना पानी छोड़ दें। आप चाहें तो 10 मिनट के लिए धूप में भी रख सकते हैं। तकरीबन आधा घंटा हो गया है और करेलों और करेलों के छिलकों ने पानी छोड़ दिया है। अब इस तरह से हाथ की मदद से karelay के छिलकों और करेलों को मसल लेना है, जिस तरीके से मैं मसल रही हूँ। छिलकों को मसल लिया है, छिलकों में से आप देख सकते हैं कि कड़वा पानी अलहदा हो चुका है। अब इसी तरीके से करेलों को मसलेंगे और तमाम करेलों को इकट्ठा करके सख्त हाथ से प्रेस करेंगे ताकि इनमें से कड़वा पानी निकल जाए। अब करेलों और करेलों के छिलकों को स्ट्रेनर की मदद से खुले पानी से दो से तीन दफ़ा धो लेना है। मैंने छिलकों और करेलों को अच्छे तरीके से धोकर सख्त हाथ से निचोड़ लिया है क्योंकि हमने karelay और छिलके फ्राई करने हैं। अब हमने करेलों में भरने के लिए कीमा तैयार करना है। तो ये मैंने पैन में तकरीबन चार से पाँच टेबल स्पून cooking ऑयल शामिल किया है जो कि मीडियम फ्लेम पर गर्म हो गया है। और इसमें ये मैंने वन फोर टी स्पून सफ़ेद ज़ीरा शामिल किया है और हल्का सा कड़कड़ा लिया है और एक बड़ा प्याज चॉप किया हुआ शामिल किया है। अब प्याज को इतना फ्राई करना है कि ये सौटे हो जाए, यानी कि हल्का सा नरम हो जाए। हल्की सी प्याज फ्राई हो जाने के बाद ये मैंने तकरीबन हाफ कप पानी शामिल किया है ताकि मज़ीद प्याज फ्राई ना हो और इसी में हमारा मसाला भी भुनकर तैयार हो जाए। इसमें ये मैंने एक टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल किया है।
सिर्फ हाफ टी स्पून नमक शामिल किया है क्योंकि karelay अच्छा खासा नमक सोख कर लेते हैं, इसलिए बहुत एहतियात से नमक शामिल कीजिएगा। डेढ़ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर शामिल किया है, एक टीस्पून हल्दी पाउडर शामिल किया है और डेढ़ टीस्पून पिसा हुआ धनिया शामिल किया है। बस जितना हमने पानी शामिल किया था ड्राई होने तक मसाले को भून लेना है। मसाला भून लेने के बाद इसमें ये एक मैंने दरमियाना टमाटर चॉप किया हुआ शामिल किया है और इसमें ये मैंने आधा किलो बारीक मशीन से पिसा हुआ कीमा शामिल किया है, जो कि मैंने अच्छे तरीके से धो लिया था। मैंने बीफ का कीमा इस्तेमाल किया है, आप मटन या चिकन का भी कीमा इस्तेमाल कर सकते हैं। कीमा बारीक इस्तेमाल करना है ताकि करेलों में आसानी से भरा जा सके। अब कीमे को भून लेना है, इतना भूनना है कि कीमे का कलर चेंज हो जाए। आप देख सकते हैं कि कीमे का कलर वाइट सा हो गया है। अब इसमें ये मैंने हाफ कप पानी शामिल किया है। अब पैन को कवर कर देना है और लो फ्लेम पर पानी ड्राई होने तक पकाना है और बीच-बीच में चेक करते हुए दो से तीन दफ़ा चमचा चला लेना है कि कहीं कीमा लग ना जाए। आप देख सकते हैं कि कीमे में मौजूद पानी ड्राई हो गया है और कीमा भी गल चुका है। अगर इस पॉइंट पर आपको लगे कि कीमे में थोड़ा बहुत पानी मौजूद है तो मीडियम फ्लेम पर भूनते हुए पानी को ड्राई कर लीजिएगा, क्योंकि हमें कीमा बिल्कुल ड्राई दरकार है। अब कीमे को रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देते हैं। कीमा रूम टेम्परेचर पर ठंडा हो गया है। अब मैं आपको दो तरीके से करेलों को पैक करना बताऊंगी। जो आपको तरीका आसान लगेगा उस तरीके से करेलों में कीमा भर के धागे की मदद से करेलों को पैक कर लीजिएगा। karelay में karelay की गुंजाइश के हिसाब से कीमा फिल करना है। अब दोनों किनारों को प्रेस करते हुए सुई धागे की मदद से karelay को एक किनारे से दूसरे किनारे तक सी लेना है। दोनों किनारों से तकरीबन आधा आधा इंच karaila सिलाई में लेना है। अब दूसरा तरीका देख लीजिए जो कि आम तरीका है, यानी कि जिस तरीके से हम भरे हुए karelay धागे की मदद से लपेट के बनाते हैं। लेकिन मैं तमाम karelay पहले तरीके से तैयार करूंगी, क्योंकि अगर करेलों पर सिलाई लगा के करेलों को पैक किया जाए तो इन्हें खोलकर खाना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है और दूसरा पकाने में भी थोड़ी आसानी हो जाती है। अब आपको जो तरीका आसान लगे उसी तरीके से karelay तैयार कर लीजिएगा। मैंने तमाम karelay फिल करके तैयार कर लिए हैं और karelay फिल करने के बाद ये जो कीमा बचा है इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। मैंने कीमा ज़्यादा मिकदार में बचाया है, अगर आप चाहें तो एक दो karelay मज़ीद फिल कर सकते हैं और जो कीमा बच जाए तो उसका इस्तेमाल बाद में कर लीजिएगा। ये मैंने half cup cooking oil medium flame पर गरम कर लिया है। अब इसमें karelay शामिल करके अलट पलट करते हुए अच्छा सा गोल्डन फ्राई कर लेना है।
तमाम करेलों को फ्राई करके मैंने प्लेट में निकाल लिया है। अब इसी तरीके से छिलकों को भी फ्राई कर लेना है। छिलकों को फ्राई करके प्लेट में निकाल लिया है, जो कि बड़े अच्छे क्रिस्पी फ्राई होकर तैयार हुए हैं। ये बचा हुआ cooking ऑयल पैन में शामिल किया है। मीडियम फ्लेम पर ऑयल गर्म हो जाने के बाद ये दो अदद बड़ी प्याज बारीक कटी हुई शामिल की है और ये वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर और वन फोर टी स्पून ही पिसी हुई लाल मिर्ची शामिल की है। अब प्याज को नरम हो जाने तक फ्राई कर लेना है। आप देख सकते हैं कि प्याज बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं और उनका कच्चापन बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। बस प्याज को इतना ही फ्राई करना है। दो अदद दरमियाने टमाटर बारीक कटे हुए शामिल किए हैं। ये बचा हुआ kema शामिल किया है। ये फ्राई किए हुए करेलों के छिलके शामिल करेंगे। पाँच से छः अदद छोटी तीखी हरी मिर्ची शामिल की हैं। तमाम अज्जा को इतना भूनना है कि टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। मैंने सिर्फ एक से डेढ़ मिनट मीडियम फ्लेम पर भुना है और इसमें अब ये मैंने वन फोर्थ कप दही शामिल किया है। दही को तमाम अज्जा में मुकम्मल तौर पर मिक्स कर लेना है। अब पैन में एक एक करके तरतीब से karelay रखेंगे। अब सिर्फ वन फोर्थ कप पानी शामिल किया है। अब पैन को कवर कर देना है और बिल्कुल लो फ्लेम पर दम पर पकाना है और बीच-बीच में बहुत एहतियात से करेलों को एक दो बार अलट पलट कर लेना है। मैंने करेलों को 15 मिनट दम पर पकाया है। आप देख सकते हैं कि जो दही ने पानी छोड़ा था और जो हमने पानी शामिल किया था वो ड्राई हो गया है और ऑयल भी सेपरेट होना शुरू हो गया है। इसका मतलब है ये हमारे मज़ेदार और बग़ैर karwahat के परफेक्ट qeema bharay karelay बनकर तैयार हैं। जिन करेलों में मैंने सिलाई लगाई थी उनमें से एक karaila मैं आपको खोल के भी दिखा देती हूँ कि सिले हुए karelay पर से धागा उतार कर खाना कितना आसान है। आप मेरे तरीके से ये qeema bharay karelay ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये recipe कैसी लगी। अगर आपको मेरा काम थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो मेरी recipe को लाइक कीजिए, अपने दोस्त अहबाब में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल बटन को क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अल्लाह हम सब का दस्तरख्वान हलाल रिज़्क से वसी से वसी तर फरमाए, आमीन। मुझे और मेरी फैमिली को भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अगली recipe की वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।